हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा जो आपको मेरी टेबल के ऊपर जो इंजेक्शन दिख रहे हैं जाइडस का है, जो इंजेक्शन है डूरोमेक्ट, जिसके अंतर्गत साल्ट आता है डोरामेक्टिन। इस इंजेक्शन के बारे में आज आपको मैं डिटेल से बताऊंगा कि इंजेक्शन पशु में क्या काम करता है, कौन सी डिजीज़ के अंतर्गत आप इसको प्रयोग कर सकते हैं, कितनी डोज इस इंजेक्शन की पशु में लगाई जाती है और इसके क्या साइड इफेक्ट आपके पशु में हो सकते हैं, प्रेग्नेंट पशु को लगाना सही है या नहीं, कितनी डोज पशुओं को देनी चाहिए, किन किन पशुओं के अंतर्गत ये इंजेक्शन प्रयोग किया जाता है, यानी सही और सटीक जानकारी आपको जो ये डोरामेक्टिन साल्ट का जो इंजेक्शन है इस इंजेक्शन के बारे में पूरी डिटेल से आपको बताया जाएगा। इसलिए वीडियो लंबी हो तो वीडियो को स्किप करके मैं देखना, वीडियो को पूरी देखना, वीडियो पूरी देख लेंगे आप, आपको पूरा प्रॉपर नॉलेज मिल जाएगा इस डोरामेक्टिन साल्ट का जो इंजेक्शन आता है इसके बारे में। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताता हूँ कि जो ये इंजेक्शन है, ये इंजेक्शन ब्रॉड स्पेक्ट्रम पैरासाइट, यदि आपके पशु में चाहे external हो या internal parasite परजीवी, जिन्हें उन पशुओं को किल करने का ये काम करता है और बहुत ही अच्छा रिजल्ट उन पशुओं में देखने को मिलता है। जैसे external parasite, जिस प्रकार से यदि आपके पशु में जू है, चिचड़ है, किलनी है, यदि आपके पशुओं में बहुत ज़्यादा दिक्कत हो गई आप, तो उस स्थिति के दौरान इस इंजेक्शन का प्रयोग किया जाता है। यानी जू चिचड़ को हटाने के लिए भी इस इंजेक्शन का प्रयोग किया जाता है जिन पशु में बहुत ज़्यादा यदि इस तरह की दिक्कत हो जाती है, जिसके अंतर्गत आप साल्ट आइवरमेक्टिन साल्ट का इंजेक्शन यदि प्रयोग कर चुके हैं फिर भी यदि आपको अच्छा रिजल्ट नहीं मिलता है तो आप डोरामेक्टिन साल्ट का जो इंजेक्शन आता है इस इंजेक्शन का प्रयोग उन पशुओं में आप कर सकते हैं, आपको अलग से और अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। क्योंकि जू चिंचड़ की वजह से आपके पशु में बहुत इस प्रकार की दिक्कत होती है, बहुत से पशुपालक हैं, तो इस तरह से इसका आप उसका वैक्सीनेशन, एक तरह का टीकाकरण के तौर पर भी आप इसका प्रयोग करवा सकते हैं जिन पशुओं के अंतर्गत यदि आपके पशु में इस प्रकार की दिक्कत हो गई है, क्योंकि उसकी वजह से कई प्रोटोजोआ जनित रोग हो जाते हैं और प्रोटोजोआ जनित रोग हो जाते हैं तो उससे आपके पशुओं की डेथ भी हो जाती है और जो दुधारू पशु हैं उनके लिए तो बहुत ही ज़्यादा नुकसानदायक होता है। तो उस स्थिति के दौरान आप इस इंजेक्शन का प्रयोग अपने पशुओं में करवा सकते हैं। यदि आपके पशु में जू चिचड़ या बाहरी external parasite यदि आपके पशुओं को तंग न करें तो इससे पहले आप अपने पशुओं को ये बचाव के लिए भी आप इस इंजेक्शन का प्रयोग अपने पशुओं में करवा सकते हैं। यदि आपका पशु स्वस्थ है और इसमें किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं लग रही है तो भी आप ये इंजेक्शन उन पशुओं में लगवा सकते हैं। रही बात internal parasite, यदि आपके पशु में आंतरिक परजीवी हो गए जिसके अंतर्गत किसी भी तरह की जो पैरासाइट हैं इंटरनल, ये जिसकी वजह से जो जो इंटरनल वर्म्स हैं, कीड़े जिसके अंदर राउंड वर्म है, लंग वर्म है या अदर जितनी भी प्रकार की गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल यदि दिक्कत है तो उसके अंतर्गत यानी इंटरनल जो वर्म्स यदि लगभग लगभग जो वर्म्स हैं उसके अंतर्गत आप इस इंजेक्शन का भी प्रयोग करवा सकते हैं, उनको भी ये ख़त्म करने का काम करता है। यानी इंटरनल जो वर्म्स हो जाते हैं उसके अंदर भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं, जितने भी मैंने आपको ये वर्म्स बताए हैं। देखो ये यदि आपके पशु में किस तरह के यदि जो सिम्टम्स आपको यदि पशु में देखने को मिलते हैं, जो ये पैरासाइट आपके पशुओं को अटैक करते हैं तो उसकी वजह से क्या इन्फेक्शन आपके पशु में हो जाता है। यदि जो दुधारू पशु हैं उनका दूध डाउन हो जाता है, आपने देखा होगा कि आपके पशु का दूध डाउन हो गया और आप उसे कई तरह के जो कैल्शियम लिक्विड पाउडर दे देते हैं, फिर भी यदि आपके पशु का दूध नहीं बढ़ पाता है तो हो सकता है कि उसको किसी तरह का पैरासाइट इन्फेक्शन आपके पशु में हो गया, तो उस स्थिति के दौरान भी आप ये इंजेक्शन उन पशुओं में ज़रूर लगवाएं। इसी तरह से यदि आपके पशु में जिस प्रकार से diarrhea हो रहा है, diarrhea रुक नहीं रहा है, आप कई ट्रीटमेंट करवा चुके हैं, तो भी आप इस इंजेक्शन का प्रयोग उन पशुओं में करवा सकते हैं, क्योंकि वो भी इंटरनल इन्फेक्शन पैरासाइट की इन्फेक्शन की वजह से आपके पशुओं में इस प्रकार की दिक्कत हो जाती है। और यदि आपके पशु में जिस प्रकार से एनीमिया हो गया है, एनीमिया यदि आप कम है कि यदि आपके पशुओं में ब्लड के अंतर्गत आरबीसी की संख्या, हीमोग्लोबिन की मात्रा यदि डाउन हो गई है, वो होती क्यों है? यदि आप उसे पशु का कुछ खिलाते तो खूब है, फिर यदि आपके पशु को उतना रिजल्ट आपको देखने को नहीं मिल पा रहा है तो उसमें हो सकता है कि जो internal parasite हैं उसकी वजह से आपके पशु में इस प्रकार की दिक्कत हो जाती है और वह भी वर्म्स कई प्रकार के हो सकते हैं। यदि आप टेबलेट प्रयोग कर रहे हैं लेकिन उसके अंदर कई ऐसे वर्म्स हैं जो किल नहीं होते, तो आप उसके तौर पर भी आप एनीमिया के अंदर भी आप इस इंजेक्शन का प्रयोग ले सकते हैं और आप अपने पशु को एनीमिया होने से बचा भी सकते हैं। इसी तरह से यदि आपका पशु कमज़ोर हो रहा है, आप उसे खिलाते पिलाते खूब हैं, अच्छा खाना दे रहे हैं, फिर भी आपका पशु के शरीर पर लग नहीं पाता है, जो कहने का मतलब है कि लगता नहीं है शरीर के ऊपर, आप खिलाते खूब हैं, कमज़ोर होता जा रहा है, तो उस स्थिति के दौरान पानी कम पीता है, खाना कम खाता है, तो भी आप इस इंजेक्शन का प्रयोग उन पशुओं में करवा सकते हैं। इसी तरह से यदि आपका पशु जो खाद्य वस्तुएं नहीं खा रहा है, अखाद्य वस्तुएं खाता है, जिसे हम पाइका बोलते हैं, अपशिष्ट पदार्थ यदि आपका पशु खाता रहता है, जिसे जो खाना सारा तो खा नहीं रहा है, मिट्टी है, प्लास्टिक है, अदर यदि आपका पशु लकड़ी है चबाता रहता है, तो उस स्थिति के दौरान भी आप इस इंजेक्शन का प्रयोग कर सकते हैं या उससे आप अपने पशु को बचा सकते हैं। इन डिजीज़ के अंदर तो आप इसका प्रयोग कर ही सकते हैं। रही बात देखो इस इंजेक्शन को लगाने की डोज क्या है। देखो डोज ही है, जो लार्ज एनिमल्स हैं, जो बड़े पशु हैं या जो गाय भैंस हैं या भेड़ बकरी हैं, उन सभी में इसकी सेम ही डोज है, यानी एक एम एल पर पचास के जी बॉडी वेट। ये दोनों रूट से लगता है, इंट्रामस्कुलर भी और सबकट भी, यानी ये इंजेक्शन मांस में भी लगाया जा सकता है और त्वचा की परत के नीचे भी इस इंजेक्शन का प्रयोग करवाया जा सकता है।
तो आप जो गाय भैंस है, भेड़ बकरी है, उनके अंदर आप इस इंजेक्शन का प्रयोग कर सकते हैं। इसी तरह से यदि आपके पास जैसे सुअर है, सुअर के अंतर्गत यदि आपको प्रयोग करना है, इससे एक एम एल पर तैंतीस के जी बॉडी वेट इंट्रामस्कुलर, सुअर में सिर्फ इंट्रामस्कुलर ही लगाया जाता है। डोज आपको बता दिए इस तरह से डोज, जिस तरह से यदि आपका पशु जिनका बॉडी वेट 500 केजी है तो इसे आप 10 एम एल, ये 10 एम एल की इस तरह की जो वाइल आती है, डोरामेक्टिन इंजेक्शन आता है, इसकी 10 एम एल, ये 10 एम एल के अंतर्गत उपलब्ध होता है और 50 एम एल वाइल के अंदर उपलब्ध होता है। तो ये 10 एम एल पूरे के पूरा यदि आप जिन बड़े लार्ज एनिमल्स हैं 500 के जी बॉडी वेट है तो आप इस इंजेक्शन का प्रयोग उन पशुओं में करवा सकते हैं। रही बात ये इंजेक्शन यदि आपका पशु प्रेग्नेंट है तो भी आप प्रेगनेंसी सेफ होता है इंजेक्शन, यानी प्रेग्नेंट पशुओं को भी ये इंजेक्शन लगाया जाता है। किसी भी तरह का इसमें कोई साइड इफेक्ट आपके पशुओं में नहीं मिलेगी, नहीं आपके पशुओं को इरिटेट करेगा, इरिटेशन भी आपके पशु में नहीं होगा इस इंजेक्शन से लगाने से ये आपके पशु में, और नहीं आपके पशु में इस तरह की कोई सूजन आपको देखने को नहीं मिलेगी जिस तरह से आइवरमेक्टिन यदि आपके पशु में करता है। और रही बात ये इंजेक्शन लगाने के बाद में आप ये लॉन्ग लास्टिक इंजेक्शन होता है, इसका ये नहीं है कि आप ये इंजेक्शन यदि आज लगा दिया तो कल भी आप इसे लगा सकते हैं। एक बार लगाने के बाद में आपको कम से कम तीन महीने तक आप इस इंजेक्शन की डोज रिपीट न करें, इस बात का भी आपको ज़रूर ध्यान रखना है, क्योंकि ये injection superior and long lasting injection होता है। एक और बताना चाहता हूँ कि जो जितने भी जो डेयरी फार्मर हैं, बहुत ज़्यादा पशु रखते हैं, जिनके पास बहुत ज़्यादा गाय भैंसें होती हैं या भेड़ बकरियाँ जिनके पास बहुत ज़्यादा होती हैं, यानी सौ से डेढ़ सौ के बीच में होती हैं या पचास से सौ के बीच में होती है, तो उन्हें आपको ये करना चाहिए जब इनका एक तरह से वैक्सीनेशन भी आप उन पशुओं में करवा सकते हैं। कहने का मतलब है कि आप उन सभी पशुओं में एक साथ, आप यदि को लग रहा है कि आपके पशु में कोई किसी भी तरह का external व internal parasite न हो, तो आप एक साथ उन पशुओं का जो ये टीकाकरण, ये इंजेक्शन एक साथ ही लगवाएं। कभी भी आप उन पशुओं को, ऐसा नहीं है कि आप पांच पशुओं को यदि आपने डोरामेक्टिन इंजेक्शन लगा लिया, पांच को यदि आपने छोड़ दिया, तो हो सकता है कि उसको अंदर यदि बाहरी जो external parasite है वो आपके पशुओं में जो इंजेक्शन लगाया दिया है उन पशुओं को अच्छा रिजल्ट देखने को नहीं मिले। इसलिए जब भी यदि आप जितने भी पशुपालक हैं देख रहे हैं, जब भी यदि आप भेड़ बकरियों या बड़े पशुओं को यदि आप जितने भी पशुपालक हैं सभी पशुओं को आप एक साथ, सभी पशुओं को एक साथ एक डोज एक ही समय में आप उन पशुओं को लगवा दें, ताकि आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। आपके पशु में किसी भी तरह की कोई भी दिक्कत आपको देखने को नहीं मिलेगी यदि आप इंजेक्शन। रही बात जो ये 10 एम एल की जो इंजेक्शन आता है, इसकी जो एम आर पी है जो आपको दिख भी रही होगी, ये दो सौ चालीस रुपये के लगभग 10 एम एल की ये डोज उन पशुओं में पड़ती है। लेकिन रिजल्ट बहुत ही अच्छा है जो कि ये जाइडस का है। इसी प्रकार एक जोइटिस का भी था डेक्टोमैक्स, उसके बारे में मेरे चैनल पर वीडियो बनी हुई है, वो भी आप जाकर के देख सकते हैं।
इसी तरह यदि आप अपने पशुओं को जिस प्रकार से वैक्सीन करवाते हैं, जैसे भेड़ बकरियों में करवाते हैं, ईटी की वैक्सीन है, इंट्रोटॉक्सिमिया या अदर वैक्सीन है, तो आप उसे पहले आप ये इंजेक्शन लगा करके फिर उनकी आप वैक्सीनेशन भी करवा सकते हैं। इसी तरह से बड़े पशुओं के अंतर्गत आप ये इंजेक्शन पहले लगवा लें और उसके बाद में आप कम से कम 15 से 20 दिन बाद में आप उनकी वैक्सीनेशन करवा सकते हैं, तो आपको और भी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। जिस प्रकार से Black quarter है या अदर जो वायरल डिजीज़ की जो वैक्सीन लगती है। अब देखो, मैंने जहाँ तक हो सकता है आपको Duromect injection के बारे में पूरी डिटेल से पूरी सही और सटीक जानकारी आपको दे दी है। यदि आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो उनसे जाके आप कमेंट में लिखिए। मेरी वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ, जितने वेटरनरी असिस्टेंट हैं उनके साथ आप इस वीडियो को जितना हो सकता है आप इसको शेयर कर दें। मेरी वीडियो को आप लाइक करें, आपके लाइक से मेरे को मोटिवेशन मिलता है और मैं आपके लिए अच्छी से अच्छी नॉलेज भरी वीडियो आपके लिए हर समय ऐसे लाता रहूँगा। Subscribe नहीं किया तो Subscribe कर लें। Thanks, धन्यवाद।